हेलो बेटा, आज करेंगे हम ब्रिटेन में राष्ट्रवाद का इतिहास शेष यूरोप की तुलना में किस प्रकार भिन्न था, यानी अलग था। तो चलो शुरू करते हैं बेटा, देखते हैं। देखो बेटा आ, सबसे पहला तो जो अलग है वो देखो, एक तो ये रीजन है कि भाई डिफरेंट कल्चर थी यहाँ पर। देखो जो ब्रिटेन जो देश है, आजकल हम जो देखते हैं कि ब्रिटेन एक कंट्री है, लेकिन अठारहवीं सदी से पहले ये कंट्री नहीं था। यहाँ पर विभिन्न एथनिक ग्रुप्स रहते थे, यानी डिफरेंट टाइप्स के एथनिक ग्रुप रहते थे, विभिन्न संस्कृतियों के लोग यहाँ पर रहते थे, जैसे कि स्कॉटिश है, आयरिश है, वेल्स है, अंग्रेज है। तो यहाँ पर विभिन्न प्रजातियों संस्कृतियों के लोग रहते थे, जबकि यूरोप के जो अन्य कंट्रीज थे उनमें एक ही जो एथनिक ग्रुप के लोग रहते थे। इस प्रकार भी अलग हो गया राष्ट्रवाद का होना, क्योंकि एक ही जो एथनिक ग्रुप्स के होते हैं तो उनमें राष्ट्रवाद जल्दी पैदा होता है, लेकिन जो अलग अलग संस्कृतियों के लोग होते हैं तो उनमें डिफरेंट जो एथनिक ग्रुप रहते हैं तो उनमें मुश्किल होता है थोड़ा सा राष्ट्रवाद की भावना को पैदा करना। इस प्रकार भी ये अलग था। ब्रिटेन की जो दास्तान थी वो यूरोप के अन्य कंट्रीज से अलग थी बेटा। और दूसरा है बेटा पॉइंट से कि नो रेवोल्यूशन, कि देखो जो ब्रिटेन की फॉर्मेशन होती है बेटा, यहाँ पर कोई रेवोल्यूशन नहीं हुई इससे पहले, ना युद्ध हुआ, क्योंकि ब्रिटेन का जो एकीकरण हुआ था बेटा उससे पहले ना तो यहाँ पर कोई रेवोल्यूशन क्रांति हुई ना युद्ध हुए, जबकि यूरोप के जो दूसरे देश थे वहाँ पर पहले क्रांति हुई थी और युद्ध हुए थे, जैसे कि जर्मनी का एकीकरण हो गया, इटली का एकीकरण हो गया, तो वो उनसे अलग था ब्रिटेन की जो कहानी है फॉर्मेशन की बेटा, ब्रिटेन की जो फॉर्मेशन की कहानी है वो यूरोप के अन्य कंट्री से अलग है। इस प्रकार कैसे कि देखो वहाँ पर तो यूरोप में तो युद्ध हुए थे, रेवोल्यूशन हुई थी किसी राष्ट्र का निर्माण करने के लिए, किसी देश के फॉर्मेशन के लिए, लेकिन ब्रिटेन में ऐसा कुछ नहीं हुआ। और थर्ड पॉइंट है बेटा रोल ऑफ पार्लियामेंट। देखो बेटा जो यूरोप के अन्य कंट्रीज थे ना, वहाँ पर जो राष्ट्रवाद की भावना लानी थी, यानी एक राष्ट्र राज्य का निर्माण करना था, उसके फॉर्मेशन के लिए किसी कोई व्यक्ति था, देशभक्त व्यक्ति थे, आ, कुछ योद्धा, वीर योद्धा थे, कोई राजा था, तो उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी वहाँ पर एक राष्ट्र राज्य को निर्माण करने के लिए। लेकिन ब्रिटेन में इससे अलग था, ब्रिटेन तो इसके अपवाद था। वो कैसे था? क्योंकि ब्रिटेन की जो संसद थी ना वो काफ़ी पावरफुल हो गई थी बेटा, और उन्हें राजतंत्र से सत्ता हथिया ली थी। और इस प्रकार बेटा ब्रिटेन की संसद ने 1707 में एक बिल पास किया और जिससे कि स्कॉटलैंड और ब्रिटेन में एक समझौता हुआ, जिसे कि फॉर्मेशन होती है United Kingdom of Great Britain का बेटा, यानी ग्रेट जो United Kingdom of Great Britain जो राष्ट्र है वो एक कंट्री बनकर उभरा बेटा। तो इस प्रकार बेटा ये भिन्न हुआ यूरोप के जो अन्य कंट्रीज थे, क्योंकि वहाँ पर तो जो फॉर्मेशन होती है नेशन स्टेट की, वहाँ तो किंग्स या अदर नेशनल हीरोज होते हैं, वो एक प्लेड मेजर रोल करते हैं नेशनल स्टेट बनाने के लिए, लेकिन यहाँ पर ब्रिटेन में क्या होता है, यहाँ की जो संसद है, पार्लियामेंट है, उसका मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल है बेटा एक राष्ट्र राज्य को बनाने में बेटा। इस प्रकार ये जो ब्रिटेन का जो राष्ट्रवाद है वो यूरोप के अन्य कंट्री से अलग है बेटा। कैसे इन शॉर्ट में बता देती हूँ बेटा, क्योंकि नो रेवोल्यूशन हुई यहाँ पर, दूसरा है डिफरेंट कल्चर के लोग यहाँ पर रहते थे, तीसरा है रोल ऑफ पार्लियामेंट बेटा। ये तीन पॉइंट है बेटा जो कि यूरोप का जो राष्ट्रवाद है वो यूरोप के अन्य कंट्री से अलग है बेटा। ठीक है बेटा, I hope आपको समझ में आ गया होगा। Thank you बेटा।